हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको सफेद बालों को जड़ से काला बनाने का, उन्हें घना और चमकदार बनाने का एक ऐसा Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ जिससे बाल तेजी से लंबे होंगे, साथ ही असमय सफेद हुए बाल फिर से जड़ से काले होंगे, घने होंगे और मजबूत होंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके बाल कम उम्र में ही सफेद होने लगते हैं। इसके अलावा बालों की ग्रोथ नहीं होती। इस नुस्खे से आपके बाल जड़ से काले होंगे, घने होंगे, साथ ही लंबे भी होंगे। इसके लिए मैंने लिया है मेथी। मेथी को पीस करके मैंने पाउडर तैयार कर लिया है। आप चाहें तो मेथी का पेस्ट भी बना सकते हैं। मेथी को रात भर के लिए पानी में भिगो के रखें, सुबह उसे बारीक पीस करके उसका पेस्ट तैयार कर लें। मेथी हमारे बालों को काला बनाता है, साथ ही तेजी से लंबा करने में काफी मदद करता है। मेथी के नियमित उपयोग से आपके बालों की खूबसूरती बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, आपके बाल हमेशा काले बने रहेंगे, साथ ही बालों की ग्रोथ भी तेज होगी। यहाँ मैंने मेथी का पाउडर लिया है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है बादाम का तेल। आप चाहे तो इसकी जगह पर नारियल का या जैतून का तेल भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। मैं बादाम का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। बादाम का तेल भी बालों को घना, काला और चमकदार बनाने में काफी मदद करता है। इस तरह से। अब इसमें आपको एक विटामिन ई कैप्सूल इस्तेमाल करना है। विटामिन ई बालों की ग्रोथ को तेज करता है, साथ ही बालों को जड़ से मजबूत बनाता है। इससे बाल टूटते नहीं है। इसके अलावा यह बालों को काला करने में भी काफी मदद करता है। आपको विटामिन ई का सारा ऑयल इसमें मिक्स कर लेना है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है थोड़ी सी मात्रा में वैसलीन। वैसलीन हमारे बालों को स्मूथ बनाता है, सॉफ्ट बनाता है। इससे हमारे बाल शाइनी बनते हैं, बालों का रूखापन दूर होता है। इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें। वैसलीन के इस्तेमाल से हेयर ग्रोथ भी होते हैं। अब इसे अपने बालों के जड़ों में अच्छे से लगाएं। जड़ से लेकर सिरे तक अच्छी तरह से लगाना है। अच्छी तरह से लगाने के बाद लगभग 20 से 25 मिनट के लिए अपने बालों में लगा के रखें। फिर पानी से अपने बालों को धो लें। आप चाहे तो शैम्पू कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से आपके बाल तेजी से लंबे, घने और मजबूत होंगे, साथ ही वो हमेशा काले बने रहेंगे। यह बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है, इस्तेमाल करके जरूर देखें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।